देख रहे हैं Trending India News. किसान नेताओं और सरकार के बीच बातचीत फेल होने के बाद किसान नेताओं ने ऐलान किया था कि वो जो है टोल नाकों को फ्री कर देंगे, तो आज 12 दिसंबर को वो टोल नाकों को फ्री करना शुरू कर चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि खबरें आ रही हैं कि बागपत के टोल को किसान नेताओं ने फ्री कर दिया है। वहीं पर अम्बाला के टोल प्लाजा को फ्री कर दिया गया है और हरियाणा में करनाल के बस्तारा टोल प्लाजा को भी किसान यूनियन के नेताओं ने फ्री कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, जो उन्होंने कहा था उन्होंने अब वो करना शुरू कर दिया है। लेकिन अभी तक जो खबरें आ रही हैं, दिल्ली आगरा हाईवे और दिल्ली जयपुर हाईवे को जो उन्होंने जाम करने की बात की थी, अभी वो हाईवे चालू है। लेकिन किसान यूनियन के नेताओं ने जो है अब पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश के कई टोल प्लाजा को फ्री करना शुरू कर दिया है। दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि कल जिस तरीके से umar khalid, सुधा भारद्वाज, इन सब की तक तख्तियों और पोस्टरों को लेकर लोग इस आंदोलन में प्रदर्शन कर रहे थे, इस पर किसान यूनियन के नेता rakesh tikait से जब media के लोगों ने बातचीत की तो जब उनसे सवाल पूछा गया कि आखिर आपके आंदोलन में ये लोग क्या कर रहे हैं, तो उनका कहना था कि ये हमारा काम नहीं है, ये इंटेलिजेंस का काम है, जो है चेक करे और जो शरारती तत्व हैं उनको इस आंदोलन से बाहर निकाले। लेकिन हमें अभी तक ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है, इसलिए हम इस पर और कुछ कहना नहीं चाहते हैं। वहीं पर दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि फिक्की के आज एक कार्यक्रम में प्रधानमंत्री modi ने अपनी स्पीच में कहा है कि वो सही नीयत और नी, नीति के साथ जो है किसान बिल लाए हैं और इससे जो है आने वाले दिनों में किसानों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। प्रधानमंत्री modi ने आगे बोलते हुए कहा कि आज भारत का एग्रीकल्चर सेक्टर पहले से ज़्यादा वाइब्रेंट हुआ है। अब किसानों के पास मंडियों के अलावा बाहर भी सामान बेचने के ऑप्शन हैं और वो डिजिटल माध्यम से खरीद और बिक्री कर सकते हैं। वहीं पर उन्होंने कहा कि यदि किसान समृद्ध होंगे तो देश और ज़्यादा मजबूत होगा। वहीं पर आगे बोलते हुए प्रधानमंत्री modi ने कहा कि एग्रीकल्चर सेक्टर में जितना प्राइवेट निवेश होना चाहिए था उतना नहीं हुआ। हमारे यहाँ कोल्ड स्टोरेज की समस्या रही, फर्टिलाइज़र की दिक्कत रहती है, इसे इंपोर्ट किया जाता है। इसके लिए उद्यमियों को आगे आना चाहिए। किसानों को जितना सपोर्ट मिलेगा, हम जितना इन्वेस्ट करेंगे उतना किसान और देश मजबूत होगा। प्रधानमंत्री modi के बार-बार आग्रह करने और जो है अपनी स्पीचेज में किसानों की स्थिति को लेकर सब कुछ साफ करने के बावजूद भी किसान यूनियन और किसान आंदोलनकारी अपनी मांगों पर डटे हुए हैं और उन्होंने कई राज्यों के टोल प्लाजा को फ्री करना शुरू कर दिया है। अब देखना ये होगा, जिस तरीके से उन्होंने ऐलान किया था कि वो पूरी दिल्ली को जाम कर देंगे, दिल्ली आगरा हाईवे को जाम कर देंगे, दिल्ली जयपुर हाईवे को जाम कर देंगे, तो क्या किसान यूनियन के नेता और किसान आंदोलनकारी ऐसा करते हैं या नहीं करते हैं, ये तो आने वाला वक्त बताएगा, या फिर ये टोल प्लाजा को फ्री करके ही अपना आंदोलन जारी रखेंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। जय हिंद।